Hello friends, recipe Pitara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे सीजन का सबसे फेमस सरसों का साग, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है और यह बहुत ही जल्दी बन भी जाता है बिना किसी झंझट के। बहुत ही आसान तरीके से हम बनाएंगे इसको आज। तो सरसों का साग बनाने के लिए मैंने सरसों की 500 ग्राम ताज़ी पत्तियां ली हुई हैं। इसे साफ पानी से धो करके महीन महीन इसकी कटिंग कर लेंगे। तो बहुत ही बारीकी से मैंने साग की कटिंग कर ली है। तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने कढ़ाई गरम करने के लिए रख दिया है। इसमें डाल दिया है मैंने एक गिलास पानी। इससे पहले भी मैंने सरसों के साग की एक रेसिपी आपके साथ शेयर की हुई है, जिसमें बथुआ और पालक का मिक्स साग है। टमाटर और मकाई के आटे के साथ मैंने उस साग को बनाया हुआ है, तो उसका लिंक मैं description में दे दूँगी, आप वहां से जा कर के देख सकते हैं। तो साग को मैंने पानी में डाल दिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल करके ढक करके 20 से 25 मिनट के लिए मैं साग को पकने दूंगी। बीच बीच में चेक भी करते रहना है। तो लगभग 20 से 25 मिनट हो गए हैं। अब हम साग को चेक कर लेते हैं। तो साग की मात्रा काफ़ी कम हो गई है और साग लगभग पक चुके हैं। थोड़ी सी पानी की मात्रा है इसमें, तो इतना साग में रहना ज़रूरी भी है। तो इसको इस तरह से कलछी से इकट्ठा कर लेंगे। और इस तरह की मथनी तो लगभग सबके घर में होती है। तो चूल्हे का फ्लेम या तो लो कर देंगे या तो बंद कर देंगे। और इस तरह से मथनी से साग को पाँच से छः मिनट तक अच्छे से मथेंगे। इससे साग काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा और खाने में बहुत ही लाजवाब होगा। तो साग को मैंने मथ लिया है। अब इसमें हम डालेंगे चावल का आटा, क्योंकि मक्के के आटे की साग की रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की हुई है। तो यदि आपके पास मक्के का आटा ना हो तो आप चावल के आटे से भी इसे बना सकते हैं, तब भी यह साग बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो तीन से चार चम्मच मैंने चावल का आटा लिया हुआ है। मैं इसमें पानी डाल करके घोल बना लूँगी, जिससे कि इसकी कोई गुठलियाँ ना रहें। और घोल को साग के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। लो फ्लेम रखेंगे चूल्हे का और इस घोल को मिलाते समय लगातार चलाते हुए हम साग के साथ मिक्स करेंगे। इसी के साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please please recipe Pitara channel को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर बेल आइकन की घंटी को क्लिक कर आल बटन को प्रेस करें, जिससे जब भी मैं कोई वीडियो आपके साथ शेयर करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। घोल के साथ साग को जितने ही अच्छे से मिक्स करेंगे साग उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। तो इस प्रोसेस को तीन से चार मिनट तक करते रहें, जिससे कि साग बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाए घोल के साथ। इससे पहले भी मैंने साग की कई रेसिपी आपके साथ शेयर की हुई है, जैसे मूली के पत्तों से साग और मेथी के पत्तों के साग, तो उन सब का लिंक मैं description में दे दूँगी, आप वहां से देख सकते हैं। तो साग में चावल का आटा बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है।
और देखिए अब रेडी हो गया है साग। तो चलिए इसमें अब हम तड़का लगा लेते हैं। तो मैंने लिया है एक दूसरी कढ़ाई। कढ़ाई को गर्म होने दिया है। इसमें डाल देंगे तीन से चार चम्मच देसी घी। देसी घी के साथ ये साग का टेस्ट और भी अच्छा होता है। अगर आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो घी गर्म हो गया है, इसमें डाल देंगे लगभग एक चम्मच जीरा। इसी के साथ मैंने गार्निशिंग करने के लिए तीन से चार साबुत लाल मिर्च डाल दिया है। थोड़ा सा फ्राई होने के बाद मैं लाल मिर्च को निकाल लूँगी। अब डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग कुटी हुई हरी मिर्च। आठ से दस लहसुन की कलियों को छोटे छोटे टुकड़ों में कट किया है, उसे ले लेंगे और थोड़ा सा भून जाने देंगे। इसके बाद थोड़ी सी लहसुन की कटी हुई कलियों को और साबुत मिर्च को हम निकाल लेंगे गार्निशिंग के लिए। उसके बाद इसमें और भी सामग्री ऐड करेंगे। तो लगभग फ्राई हो गए हैं हरी मिर्च और लहसुन की कलियाँ भी हो गई हैं, तो मैं इसे बाहर निकाल लेती हूँ। वैसे तो सरसों का साग मक्के के रोटी के साथ खाने में ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आप चाहें तो इसे सिंपल रोटी या चावल के साथ भी खा सकते हैं, तभी यह बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो मैंने थोड़ा सा तड़का निकाल लिया है, थोड़ा सा मैं घी भी निकाल लूँगी। और इसी के साथ मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज को थोड़ा सा पतले पतले आकार में कट किया है, तो प्याज डाल करके मैं इसको फ्राई कर लूँगी। अगर आप प्याज डालना चाहते हैं तो ही डालें, अगर नहीं पसंद है तो प्याज को स्किप भी कर सकते हैं। और इसी के साथ मैं डालूँगी एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर थोड़ा सा प्याज को फ्राई होने के बाद डालेंगे। तो देखिए प्याज फ्राई हो गया है। अब मैं इसमें हल्दी पाउडर डालकर प्याज के साथ अच्छे से मिक्स करूँगी। और मैंने साग को घोंट कर के रखा हुआ है, तो साग भी मैं इसी में डाल करके तड़के के साथ दो से तीन मिनट तक भूनूँगी। इससे साग बहुत ही अच्छा होता है। अगर साग बनाने का यह तरीका आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फैमिली मेम्बर्स, अपने फ्रेंड ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सरसों के इस साग में मैंने ना तो पालक, ना तो बथुआ, ना तो किसी भी और साग को इसमें मिक्स किया है, फिर भी यह साग बहुत ही अच्छे से पक गया है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो आप भी अपने घर में इस तरह से सरसों के साग बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो साग को पकाते हुए लगभग दो से तीन मिनट हो गए हैं और साग पक गया है। अब इसे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे सर्विंग प्लेट या सर्विंग बाउल में और साग की गार्निशिंग कर लेंगे। तो इस तरह से सरसों के साग बनाइए, खाइए, मस्त रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।